आज डिस्कस करने वाले हैं एक्सरसाइज ए, ठीक है, मैट्रिक्स यूनिट की। गाइस जो सेकंड चैप्टर है वो दो यूनिट्स में डिवाइड है। फर्स्ट यूनिट जो है वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है एंड सेकंड यूनिट जो है वो हमारी मैट्रिक्स है, ठीक है। तो आज हम सेकंड यूनिट के एक्सरसाइज ए को डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, इफ ए मैट्रिक्स है सिक्सटीन एलिमेंट, ठीक है, किसी भी मैट्रिक्स में यदि सिक्सटीन एलिमेंट है, what are the possible order it can have. कह रहा है कि उसके पॉसिबल ऑर्डर कितने हो सकते हैं। गाइस देखिए पॉसिबल ऑर्डर कुछ भी हो, ठीक है, रो इंटू कॉलम की मल्टीप्लाई करने पे जो हमारे पास एलिमेंट रिसीव होते हैं, ठीक, ऑर्डर कुछ भी हो लेकिन एलिमेंट जो है रो इंटू ऑर्डर की मल्टीप्लाई करने पर सिक्सटीन ही रिसीव होने चाहिए, ठीक। आइए देखते हैं। तो गाइस फर्स्ट में कह रहा है टू इंटू एट सिक्सटीन, ठीक है, हो सकता है, लेकिन एट इंटू वन ये तो एट ही एलिमेंट हुए, ठीक, लेकिन कह रहा है कि सिक्सटीन एलिमेंट है, तो फर्स्ट ऑप्शन तो हमारा इनकरेक्ट हो गया। सेकंड देखते हैं, two into eight, eight into two, four into four, one into sixteen, sixteen into one. तो गाइस देखिए किसी भी एलिमेंट के हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास सिक्सटीन एलिमेंट ही हमारे पास रिसीव हो रहे हैं, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन क्या होगा, हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक। आइए सेकंड देखते हैं। सेकंड में कह रहा है transpose of a rectangular matrix is a, कह रहा है कि यदि किसी भी रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स को ट्रांसपोज किया जाए तो हमारे पास कौन सी मैट्रिक्स रिसीव होगी। गाइज मैं बता देता हूँ, किसी भी रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करने पर जो भी मैट्रिक्स रिसीव होती है वो हमारे पास रेक्टेंगुलर ही होती है, ठीक। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसको एक एग्जांपल के थ्रू देखते हैं। कोई भी एक मैट्रिक्स है, ठीक, one two three four five six, guys ये क्या है, ये एक रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स है। यदि मैं इसका ट्रांसपोज करता हूँ तो ट्रांसपोज करने पे भी क्या होगा, one two three four five six. तो गाइस ये भी क्या है, ये भी एक रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स है, ठीक है, और ये भी एक रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स है, तो दोनों बात तो सेम है, ठीक है। तो ए ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। थर्ड देखिए, कह रहा है transpose of a row matrix is, कह रहा है कि यदि किसी भी रो मैट्रिक्स को ट्रांसपोज किया जाए तो वो किस मैट्रिक्स में कन्वर्ट होगी, ठीक। सबसे पहला ऑप्शन दे रखा है जीरो मैट्रिक्स। गाइस किसी भी रो मैट्रिक्स को कन्वर्ट करने पे जीरो मैट्रिक्स तो मिल ही नहीं सकती, ना डायगोनल मैट्रिक्स मिलेगी, ठीक। डायगोनल मैट्रिक्स क्या होती है, जिसके की लीडिंग डायगोनल, ठीक है, उसके ऊपर के एलिमेंट जो है वो जीरो होते हैं, ठीक। अब सबसे बात आती है कि लीडिंग डायगोनल क्या होता है। गाइस कोई भी मैट्रिक्स है हमारे पास, ये one two three four five six seven eight nine, जो ये डायगोनल है, ठीक है, ये इस डायगोनल को लीडिंग डायगोनल कहते हैं, ठीक है। भाई यहाँ पे हमारा इसका कोई काम नहीं है लीडिंग डायगोनल का, लेकिन आपकी नॉलेज के लिए मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। आइए देखते हैं अब क्या कह रहा है कि रो मैट्रिक्स को ट्रांसपोज करने पर हमें कौन सी मैट्रिक्स रिसीव होगी। तो भाई रो मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करने पर हमें कॉलम मैट्रिक्स रिसीव होती है, ठीक है। तो सी ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक। आइए इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू देख लेते हैं जिससे कि आपके माइंड में रहे, ठीक। कोई भी ए मैट्रिक्स है, ठीक, one two three four five six, ठीक। तो क्या होती है, ये रो होते हैं और ये क्या होती है, कॉलम। अब मैं इसका ट्रांसपोज करता हूँ, ठीक, तो हमारे पास क्या होगा, one two three four five six. जो गाइस रो थी वो तो कॉलम में कन्वर्ट हो गई और जो कॉलम थे वो रो में कन्वर्ट हो गए हैं, ठीक है। तो किसी भी रो का ट्रांसपोज करने पर क्या मिला है हमें, कॉलम, ठीक।
तो इसलिए क्या होता है कि कॉलम मैट्रिक्स होती है, ठीक है। आइए फोर्थ देखते हैं। फोर्थ में क्या कह रहा है, two matrix A and B are multiply to get A B if. Guys एक बात ध्यान रखना, किसी भी दो मैट्रिक्स की मल्टीप्लाई जब भी पॉसिबल है जब क्या कह रहा है कि फर्स्ट वाले की तो रो और सेकंड वाले का कॉलम इक्वल हो, ठीक है। तो गाइस क्या कह रहा है कि number of row of A is equal to number of column of B, ठीक है। तो क्या होगा इसका हमारा डी ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक। लेकिन आईसीआई के मॉड्यूल में क्या है कि सी ऑप्शन को उन्होंने करेक्ट आंसर दे रखा है जो कि गाइस गलत है, ठीक है। आईसीआई के मॉड्यूल में जो गलत है ये, इसका डी ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। रो और कॉलम थ्री इंटू थ्री है या टू इंटू टू है, ठीक, या वन इंटू वन है, जब भी मल्टीप्लाई पॉसिबल है, ठीक है। अदरवाइज हम मल्टीप्लाई नहीं कर सकते किन्हीं भी दो मैट्रिक्स की, ठीक, जब तक कि फर्स्ट वाले की रो एंड सेकंड का कॉलम इक्वल ना हो, ठीक है। आइए फिफ्थ देखते हैं। फिफ्थ में क्या कह रहा है determinant of A is equal to zero then A is a, क्या होगी गाइस, सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर होगा, सिंगुलर मैट्रिक्स, ठीक है। जब determinant of A is equal to zero होता है तो वो क्या होती है, हमारी एक सिंगुलर मैट्रिक्स होती है, ठीक है। और गाइस जीरो मैट्रिक्स क्या होती है, जिसके ऑल एलिमेंट जीरो होते हैं, ठीक है। यहाँ से एक एमसीक्यू और क्रिएट हो सकता है कि जीरो मैट्रिक्स क्या होती है, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक। अब गाइस बात आती है कि determinant of A does not is equal to zero है, तो वो कौन सी मैट्रिक्स होगी, वो गाइस नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होती है, ठीक है। तो यहाँ से तीनों एमसीक्यू क्रिएट हो सकते हैं, तो मैंने आपको तीनों बता दिए, ठीक है, जिन जिन की भी पॉसिबिलिटी थी। तो इस फिफ्थ का हमारा क्या होगा, बी ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक। डिटर्मिनेंट ऑफ ए जब इज इक्वल टू जीरो होता है तो हमारा क्या सिंगुलर मैट्रिक्स होती है वो, ठीक है। आइए सिक्स देखते हैं। सिक्स में क्या करेगा, if A is a symmetric matrix, ठीक है, ए क्या है हमारी सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, then a inverse. तो गाइस सिमेट्रिक मैट्रिक्स के केस में आप कंडीशन नोट्स कीजिए, क्या होता है कि A inverse is equal to A होता है, ठीक है, और A is equal to A inverse होगा, ठीक। तो यहाँ पे क्या होगा, A inverse is equal to A, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे एक और एमसीक्यू क्रिएट हो सकता है, आप उसका भी ध्यान रखिए। यहाँ पे सिमेट्रिक मैट्रिक्स का पूछा था इनने, यदि यहाँ पे स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स कर दे तो उस केस में कंडीशन क्या होती है, A is equal to minus का a inverse होता है, ठीक है। तो आप इस कंडीशन को भी नोट्स कीजिए, और A inverse is equal to minus का ए, ठीक। दोनों में से कुछ भी कंडीशन हो सकती है, बट कब होंगी ये स्क्यू सिमेट्रिक के केस में, ठीक। आइए सेवन देखते हैं, क्या कह रहा है कि if a order of matrix A M into P and the order of B कितना दे रखा है पी इंटू एन। तो गाइस अब इसका कॉलम है इसकी रो सेम है, ठीक है, तो क्या होगा पी तो कैंसिल हो जाएगा, तो एम इंटू एन का ऑर्डर आ जाएगा दो मैट्रिक्स की मल्टीप्लाई करने पर, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। I hope कि गाइस आपको समझ में आएगा। यदि फिर भी कोई डाउट आता है आपको इन क्वेश्चंस में तो आप नीचे हमें comment box में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। या हमारे टेलीग्राम पे आप डायरेक्ट हमें मैसेज कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल में, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक। आइए एट देखते हैं।
एट में क्या करेगा, if A and B are matrix then the following is condition is true. कह रहा है कि दो मैट्रिक्स हैं, उन केस में कौन सी जो कंडीशन है वो ट्रू होगी, ठीक है। तो भाई A plus B does not is equal to B plus A, guys false है। क्यों? क्योंकि A plus B is equal to होता है किसके, बी प्लस ए के, ठीक है। तो ये तो हमारी इनकरेक्ट है। ऐसे ही गाइस सेम इसमें a inverse का इनवर्स करने पे हमारे पास ए रिसीव होता है, ठीक है। तो ये भी इक्वल होता है, ना कि not equal, ठीक। थर्ड ऑप्शन में देखिए A B does not is equal to B A होता है। तो गाइस क्या है हमारे पास, सी कंडीशन जो इनने दे रखी है हमारा करेक्ट ऑप्शन, ठीक। सी ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। गाइस इन प्रॉपर्टी को हम आगे जो क्वेश्चन सोल्व करेंगे उनमें आपको प्रूव करके भी दिखा देंगे, ठीक है। अभी सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है कि A plus B is equal to B plus A होता है, ठीक। और A plus B does not is equal to B B into A. यदि गाइस दो ए बी की मल्टीप्लाई कर रहा हूँ और मैं बी ए की कर रहा हूँ तो दोनों वह इक्वल नहीं होंगे हमारे, ठीक है, डज not equal to होते हैं। तो सी ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा। आइए नाइन्थ देखते हैं। तो गाइस नाइन्थ में कह रहा है कि what is the value of A, A की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। इफ़ देखिए इफ़ क्या कह रहा है, A is the singular matrix, ठीक है, वो एक सिंगुलर मैट्रिक्स है तो उस केस में ए की वैल्यू पूछ रहा है। तो गाइस सिंगुलर मैट्रिक्स के केस में मैंने अभी आपको ऊपर भी बताया था क्या होता है कि determinant of A is equal to zero होता है, ठीक। अब डिटर्मिनेंट क्या होता है, डिटर्मिनेंट कैसे फाइंड करते हैं, देखिए इसकी इससे मल्टीप्लाई होगी गाइस, इसकी इससे होगी, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई होती है और बीच में क्या होगा माइनस, तो इसकी मल्टीप्लाई करने पे क्या आएगा two A minus twelve is equal to zero, ठीक है। Two A is equal to कितना आ गया twelve, A is equal to कितना आ रहा है हमारा सिक्स। तो ए की वैल्यू क्या आ गई हमारी सिक्स आ गई। अब देखते हैं गाइस कौन सा ऑप्शन जो है हमारी इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, हमारे आंसर्स को सेटिस्फाई करेगा, ठीक। देखिए तो गाइस क्या है इस केस में हमारा जो कितना आ रहा है ए की वैल्यू सिक्स, तो हमारा क्या होगा बी ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक। ए की वैल्यू कितनी होगी सिक्स। तो आइए टेंथ देखते हैं। टेंथ में गाइस क्या कह रहा है, if A is equal to A और I square is equal to minus one put करना है, then ए का डिटर्मिनेंट बताइए। गाइस मैंने अभी आपको बताया कि ए का डिटर्मिनेंट कैसे फाइंड कर सकते हैं, हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा माइनस का टू आई स्क्वायर, ठीक। अब यहाँ क्या आ जाएगा माइनस का सिक्स आई स्क्वायर। अब गाइस क्या कह रहा है कि आई स्क्वायर की जगह माइनस वन पुट करना है, तो ये तो टू हो जाएगा और यहाँ मैं माइनस वन पुट करता हूँ आई स्क्वायर की जगह, तो माइनस माइनस प्लस कितना हो जाएगा गाइस ये सिक्स, सिक्स और टू कितना हो जाएगा गाइस एट, ठीक है। तो हमारा क्या है ऑप्शन सी जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि जब हम डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल लें तो हमारी इसकी वैल्यू कितनी आ रही है एट, ठीक है। आइए इलेवेंथ भी देख लेते हैं साथ साथ। देखिए गाइस इलेवेंथ में क्या कह रहा है, ए मैट्रिक्स दे रखी है हमारे पास ये, ठीक है। पूछ रहा है कि ऑर्डर क्या होगा मैट्रिक्स ऑफ ए का। भाई ये जो भी हमें दे रखा है कंफ्यूज करने के लिए दे रखा है कंप्लीटली, ठीक है, इसको इग्नोर करिए। सिर्फ हमसे क्या पूछ रहा है ऑर्डर बता दीजिए ए मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है। गाइस देखिए इसमें रो कितनी है थ्री और कॉलम भी कितने हैं थ्री, तो ऑर्डर क्या हो जाएगा थ्री इंटू थ्री, ठीक है। तो डी ऑप्शन जो है हमारा वह करेक्ट आंसर होगा इसका, ठीक है भाई। I hope कि आपको समझ में आया होगा। आइए देखते हैं आगे।
गाइस ट्वेल्थ देखते हैं, कह रहा है कि using twelve to sixteen let A B and C की वैल्यू दे रखी है, हमें फाइंड करना है, ठीक है। ट्वेल्थ में देखिए क्या कह रहा है, find A plus B. Guys दो मैट्रिक्स का सम पूछ रहा है हमारे पास से। अब देखिए ए और बी को करते हैं तो कितना आ जाएगा, दो एक तीन माइनस का थ्री प्लस के फाइव कितना आ जाएगा गाइस टू, और इसको इससे ऐड करते हैं तो कितना आएगा गाइस टेन। अब देखिए गाइस फाइव और माइनस का सेवन कितना आएगा, माइनस का टू। तो गाइस फर्स्ट ऑप्शन क्या है हमारा, आंसर्स को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक। अब गाइस देखिए मैंने आपको प्रॉपर्टी बताई थी A plus B is equal to क्या होता है, बी प्लस ए, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे देखिए ए प्लस बी तो हमारा क्या आ रहा है आंसर, ए ऑप्शन जो है हमारा सेटिस्फाई कर रहा है। अब गाइस अब बी प्लस ए भी करेंगे तो ए ही ऑप्शन सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। मैंने आपसे कहा भी था कि हम आगे जो भी प्रॉपर्टी को कर रहे हैं इनको आगे हम आपको प्रूव करके दिखा देंगे, ठीक है गाइस। आप खुद बी प्लस ए करके देख लीजिएगा सेल्फ, आपको यही रिसीव होगा ऑप्शन ए, ठीक है। आइए थर्टीन देखते हैं। थर्टीन में क्या कह रहा है कि ए माइनस बी फाइंड कीजिए, तो ए माइनस बी टू में से वन जाएगा तो कितना आएगा गाइस वन, ठीक है। अब कह रहा है कि माइनस थ्री और माइनस के फाइव कितना आ जाएगा गाइस, माइनस का एट हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ चार और छः कितना हो जाएगा, चार में से छः जाएंगे माइनस का टू। अब गाइस यहाँ पे कितना है माइनस का फाइव माइनस का सेवन, तो कितना आ जाएगा माइनस का ट्वेल्व। अब देखिए फर्स्ट ऑप्शन तो इनकरेक्ट है गाइस, देखिए सेकंड ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्यों, फर्स्ट एलिमेंट कितना आया था हमारा वन, सेकंड कितना आया था माइनस का एट, थर्ड कितना आया था माइनस का टू और बाद में कितना आया था ट्वेल्व, ठीक है गाइस। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा ये, ठीक है। तो कितना है हमारा ट्वेल्थ जो है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। फाइव और माइनस का सेवन था तो माइनस माइनस प्लस, ठीक है गाइस, ट्वेल्व आ जाएगा ये, माइनस का ट्वेल्व नहीं ओनली ट्वेल्व, ठीक। तो भाई क्या है हमारा कितना बी ऑप्शन जो है हमारा क्या हो गया, वह करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। फिर भी गाइस आपको यदि इन थर्टीन क्वेश्चंस में कुछ भी डाउट है तो आप नीचे comment box में कमेंट करके बता सकते हैं हमें, ठीक। और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आने वाली वीडियो के लिए।